हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं Ace of Wands and Solitude. और देखिए दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्री एनर्जीज की बात करते हैं। जहां एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड इनिशिएटिव्स, एक्शन लेने की बात करता है, वहीं सॉलिट्यूड का कार्ड चीज़ों से किसी लेवल पे विड्रॉ करने की बात करता है, बैक सीट लेने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। देखिए अगेन मैं कहूँगी कि जहाँ एक तरफ बहुत एक एक्टिव एनर्जीज़ हैं, वहीं डीपर लेवल पे आप बहुत ही शांति के साथ, बहुत ही एक रिलैक्स माइंड से हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और Aries, जब भी भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो कहीं हमारे गोल, हमारे मकसद को अचीव करने से कोई भी हमें नहीं रोक पाता है। क्योंकि देखिए प्रॉब्लम तभी होती है जब हम जोश में होश खोते हैं। और इस वीक कहीं जोश तो दिख रहा है, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि आप जोश में होश नहीं खोते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ऐसे स्टारों में नई बिगनिंग की भी बात करते हैं, तो या तो किसी लेवल पे किसी तरीके की नई बिगनिंग इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है, या फिर Aries आप करना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि इसी नई बिगनिंग की वजह से भी आप एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म महसूस कर रहे हैं। और देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ के भी मिलने की बात करता है, और कुछ ऐसा भी कुछ Aries या फिर काफ़ी सारे Aries के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और नीचे फिर से मैं कहूँगी कि सॉलिट्यूड का कार्ड कहता है कि आप चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को और अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जीज बहुत अच्छी दिख रही हैं। फिर से नटशेल में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, आप उन अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ चीज़ों को और समझना भी चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए seven of wands and firm foundation के कार्ड्स हैं। तो देखिए फर्म फाउंडेशन का कार्ड अगेन बहुत ही एक सॉलिड फाउंडेशन की बात करता है।
किसी लेवल पे एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी की बात करता है और सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं इश्यूज और मसलों की बात करता है और एक्स्ट्रा इनिशिएटिव, एक्स्ट्रा एफर्ट के साथ कहीं सक्सेस की भी बात करता है। और देखिए पर्सनल फ्रंट में अगेन कुछ ऐसी सी ही एनर्जीज रह रही हैं और ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कैसे एक फर्म फाउंडेशन आप अपने पर्सनल फ्रंट में या फिर अपनी लाइफ में लेकर आएँ, उसी से ही रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड आपको कुछ चैलेंजेस भी फेस करने पड़ रहे हैं, कुछ इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं, लेकिन आप डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं, आप अपफ्रंट होके बहुत ही करेजियसली हर चीज़ को डील कर रहे हैं और कहीं आपको सक्सेस भी मिलती हुई दिख रही है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जहां एक तरफ एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड किसी एरिया में महसूस कर रहे हैं, वहीं कहीं you know personal front से ही रिलेटेड किसी और एरिया में कुछ चैलेंजेस, कुछ मसले भी हैं। और देखिए कहीं जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में चल रहा है, कार्ड्स आपको यही कह रहे हैं कि आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना है, क्योंकि देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड ही कहता है कि सक्सेस तो मिलेगा लेकिन उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव करना पड़ेगा। बहुत सारे Aries ऐसी एनर्जीज में दिख रहे हैं, जो नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि आप ऐसी एनर्जीज में रहें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है। तो देखिए पीछे किसी भी चीज़ के लिए आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत किया, इन जनरल ही उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक पॉजिटिव आउटकम किसी चीज़ से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। आपको एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन जो भी लोग आपके आसपास हैं उन्हीं से ही मिलता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।